हेलो फ्रेंज अक्सर रातों में पैरों के अंदर एठन के समस्या हो जाती है जो हमें ना ही ठीक तरीके से सोने देती है और ना ही हमें ठीक तरीके से चलने देती है लेकर आएं हूँ कुछ ऐसे उचार और कुछ ऐसे आसान से टिप्स जिनका इस्तेमाल करके आप रात के समय पर पैरों के अंदर होने वाली एठन को ठीक कर सकते हैं टिप नमबर वन है डी हाइडरेशन रात के समय पैरों में होने वाली एठन का एक यह भी कारण होता है जब हमारी बोड़ी अच्छे तरीके से हाइडरेट नहीं हूँ पाती है तब भी हमारे शरीर के अंदर पानी की कमी होती है और हमारे शरीर के अंदर एठन की समस्या होती है इसलिए हमें पूरे दिन के अंदर पर्याप्त पानी की मातरा ज़रूर भी नी चाहिए ताकि हमारा शरी dehydration का शिकार ना हो और रात को सोते समय आपको पैरों के दर्ब का सामना ना करना पड़े यदि आपको रात को सोते समय पैरों के अंदर जकडन या फिर एठन की समस्या है तो ये हाइपो थाइरेडिसम के रक्षन हो सकते हैं क्योंकि जिस व्यक्ति को हाइपो थाइरेडिसम के शिकायत होती है उसके पैरों में मासपेशो के कमजोर होने की वज़े से या फिर ज्यादा दवाईयों का सेवन करने की वज़े से पैरों में काफी ज्यादा एठन की समस्या हो सकती है हमारे शरीर के अंदर शुगर लेवल का संतूलित होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है specially उन लोगों के लिए जिन ही diabetes की problem है यदि आप भी diabetes से ग्रसित हैं तो आपको अपने पैरों पर ध्यान देने की बहुत ज़्यादा जरूरत है क्योंकि diabetes की रोगियों को अकसर पैरों के अंदर भी काफी ज़्यादा problem का सामना करना पड़ता है पैरों की खराबी, पैरों की नाखुनों का फटना, एडियों का सूजना और पैरों पर अग समय सूजन का घटना या फिर बढ़ना ये सारी चीजे diabetes के patients के साथ अकसर होती है इसलिए शरीर के अंदर blood sugar level का ठीक होना बहुत ही ज़रूरी है Tip No.4 है दवाईयों का दुश्परिना कई वार हमारे शरीर में जब भी कही पेन होता है तो हम तुरंत पेन के लिए लेकर उस दर्थ को शांत करने की कोशिश करते हैं लेकिन अकसर जब हम बिना डॉक्टर के परामर्श के दवाईया ले लेते हैं तो वो हमारे शरीर पर side effects क्रेट करती है जिसकी वज़े से भी पेरों पर काफी ज़्यादा एठन का एहसास होता है टेप नमबर 5 है ठकावट पूरे दिन काम करने की वज़े से खड़े रहने की वज़े से या फिर ज्यादा तनाव वाला काम करने की वज़े से भी हमारे पैरो को काफी ज्यादा एठन का एहसास होता है और ये एहसास अकसर रात को ही होता है जब हम रिलाक्स होकर सोने की पोजिशन में आ जाते हैं तब ही हमें सारे दर्द का हैसास एक साथ होता है इसलिए कहा जाता है कि हमें सारे वर्क रोड को एक साथ नहीं लेना चाहिए हर काम को धीरे धीरे पूरा करना ही शरीर से ठकावट को दूर रखने के लिए सबसे अच्छा उपाय है टिप नंबर 6 है मासपेशों में ठकावट कई बार हमारी शरीर के आंतरिक ठकावट के वज़े से भी पैरों में एठन का एहसास होता है इसलिए कहा जाता है कि मासपेशों को मस्बूत बनाने के लिए हमें अच्छे आहार का सेवन करना चाहिए ताकि हमारी शरीर की आंतरिक मास्पेश्या मजबूर बन सके और रात के समय पैरों में होने वाली एठन हमसे काफी ज्यादा दूर हो जाए So friends, ये थे कुछ ऐसे तरीके जिनका जानना आप के लिए बहुत ही ज़रूरी था आखिर किन कारणों की वज़े से रात को सोते समय पैरों में ज्यादा एठन का एहसास होता है और किन उपायों द्वारा आप उस एठन को ठीक कर सकते हैं इस वीडियो को देखिए और अपने व्यूज को हमारे साथ शेयर करिए मेरी ब्यूटी और हेल्स से रिलेटेड वीडियो को देखने के दिए यूट्यूब पर लाइप, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए